रांची पटना फोरलेन पर रामगड थाना छेतर के पटेल चौक पर मंगलवार पूरवाहन ग्यारत तीस में एक वीशन सरक दुरगट नगटी है जिसमें समचार बेजे दाने तक चार लोगों की मौत की खबर है रामगड रांची फोरलेन सडक पूरी तरह से जाम पड़ा हुआ है रामगड पुलिस सहयोग के लिए दो क्रेन को बिला कर दुरगट नास्थन पर पल्टे वाहनों को ठीक कराना में लगी है जानकारी के मताबिक रामगड के पटेल चोके निकट शक्ती फ्यूल के समक्ष र 306 BT6325 का ब्रेक फेल हो गया जिससे की ट्रेलर ने तीन छोटे वाहनों सहित कई बाइक को अपने चपेट में ले लिया राची के तरब से आ रही तीन बलेनों एक बोलेरो दो मोटरसाइकल को क्षती पहुंची है जिससे की दुरगट नास्तल पर चार लोगों के मौत की सू लोगों का नाम पता भी तक नहीं चल पा रहा है रामगड पुलिस राहतकारे में लगी हुई है दुरगट नागरस्त टेलर के इंजन में आग लग गई है जिसे परसासन बुझाने में लगा है राची के और से आ रहा है बाइक GH01 DK3861 कार नमबर JH01C2671 JH01EK6557 को टेलर ने अपनी चपेट में लिया दुरगटना में टेलर एक बोलेनो कार पर पलट गई है कार में चार लोगों के दबे होने की आशन का जयताई जा रही है अभी एक काफी unfortunate incident जो रामगर जिले में हुआ है कि पडेल चौप से पास कुछ गाड़ियों का एक्सिडेंट हुआ है और उस लोग की देथ हुई है रिपोर्टेथ है तो यह काफी unfortunate incident है जो हमारे रामगर जिले में अभी चुटीख रही है अभी ऐसा कुछ नहीं कहा सब सकता है बट प्राइमा के इसी जो हम लोगों ने दिया है कहीं ने कहीं राइस ट्राइजिंग हुई है और जहां तक नहीं चाही से रिलेटेट शिकायत है हम लोग उसकी security features जो वो construction में अपना इंप्लिमेंट कर रहे है उसको definitely हम लोग दिभी सर rescue team भी नहीं पहुंची अभी तक दो घंटे के बाद भी rescue team यहां नहीं पहुंची थी पुलीस केवल पुलीस और जीला प्रसासन के सहयोग से ही क्या करेंगे कि अदर लापरवाई नहीं है सब्सक्राइब करेंगे